हाई गाईश आज हम आपको एस्पी के डेक्चे रिक्कीज इक्तिस प्रिंटर की 803 कार्टेज को रिफिल करना सिखाएंगे तो देखिए वीडियो को दियान से पूरा देखिए पहले तो हम इसका इंक सूख गया तो यह सक्षन टूल लगा के इसको किये चलेंगे करो कि में लगाएंगे कार्टेज को सक्षन टूल में लगाएंगे थोड़ा पूश करके इसमिश को इंदर फिक्स कर देंगे इसके बाद में इंजेक्शन से इधर से पीचे की साइड से इससे इसमें इंक पूरी तरह से सूख गया इसलिए नहीं निकल रहा है हम एक बार और ट्रे करते हैं फिर से कर दो कर दो कर दो कर दो हमारे इंक में से इंक निकल गई है काटे से कर रहा है अब हम काटे में इंक पर रहेंगे इंक की ला लेते हैं अच्छे से डब्ल को बोटल को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसमें जन गया होगा इंक अब हम इसको इंजेक्शन में दो अच्छे तीन एमिल का कि छोटा इंजेक्शन है तो तीन एमिल बढ़ लेते हैं कर लो तो कर लो था कर लो था कर लो था कि इनको बर्ट लेते हैं कि हमने क्योंकि हमारे काटेज में पेले शेंक बढ़ा है तो हम इतना है अब इसको हम हटा देते हैं बोटल को फिर से बंद कर देते हैं कि इसमें सोख जाएगा तो चम जाएगा कि अब हम काटेज में इनके डालेंगा अब इसके इसको चाल लो अब बाला में अब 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 इसमें पांच होल है हमको बीच वाले होल में इंक डालना है तो हम पीच वाले होल में इंजेक्शन को इस तरह से डालते हैं और देरे देरे से इंजेक्शन को दबाते हैं पर इंजेक्शन को निकाल नहीं है और इस टेगर को पूली दर से चपका देंगे एर ना चाहिए जलाए लोगएँ है अब यह हमारा कार्टेज को प्रिंटर में लगाएंगे आपको अजानकार अचे लगी हो वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक एंड से और सब्स्क्राइब करें दन्यावार